इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी टैकोलिक पेडियाट्रिक ओरल सस्पेंशन को आम तोर पर पेट दर्द, ब्लोटिंग और पेट में मरोर और अत्यधिक एसिडिटी, गैस, संक्रमन और गैस्ट्रो के इलाज के लिए दिया जाता है यह इरिटेबल बॉविल सिंड्रोम के लक्षनों को भी नियंतरित करता है यह गट की मानस्पेशियों को आराम देता है और अतिरेक्ट गैस को शोशित करता है भोजन से पहले यह डॉक्टर द्वारा सुझाय गए अनुसार अपने को डेकोलिक पेडियाट्रिक ओरल सस्पेंशन की निर्धारत खुराक मूग के रास्ते से दें आपके बच्चे के डॉक्टर इस दवा को कई दिनों तक लेने के लिए कह सकते हैं लेकिन इसे डॉक्टर से परामर्ष किये बिना दो सपताह से अधिक समय तक नहीं लेना चाह सकते हैं या बच्चे की स्थिती और खराब हो सकती है इस दवा के कुछ सामान्य अस्थाई साइड इफेक्ट में मिचली आना, उल्टी, कब्ज, डकार, द्रिष्टी संबंधी समस्याएं, भूक में कमी और सुस्ती शामिल हैं आमतोर पर आपके बच्चे के शरीर के दवा के प्रती अनुकूलित होते ही ये अपने आप ठीक हो जाते हैं, हाला कि यदि ये साइड इफेक्ट बने रह सकते हैं और आपके बच्चे को परेशान कर सकते हैं, इसलिए तुरंत डॉक्टर के पास जाएं, आपको अपने बच्चे की सभी दवाओं के बारे में डॉक्ट जानकारी खुराक में बदलाव और बच्चे के पूरे इलाज की योजना के लिए बहुत महत्वपूर्ण हैं, विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद, अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें, और साथ ही हमारे चैनल को करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें, और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें, धन्यवाद.